दोस्तों अभी इस तरह का 3D photo social media पर बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि मैंने अपना 3D photo social media का बना कर रखा है, जो कि YouTube का है, यहाँ पर फेसबुक का है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि यूज़र नेम भी मेरा यहाँ पर दिख रहा है, सत्यम सोनी, जिस नाम से मेरा फेसबुक है वो यहाँ पर दिख रहा है। और यहाँ पर Instagram का भी मैंने बना कर रखा है। तो अगर आप भी कुछ इस तरह से अपना 3d photo बनाना चाहते हो और अपने सोशल मीडिया का यहाँ पर नाम लिखना चाहते हो, कहीं पर अपने दोस्तों को दिखाना चाहते हो, तो आप कैसे बना पाओगे, आज की इस वीडियो में आपको पूरे डिटेल में बताऊंगा कि इस तरह का 3D trending में जो चल रहा है वो आप कैसे बना पाओगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्तों बिना स्किप किए हुए, और वीडियो पसंद आए ना तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये जो ट्रिक है वो कैसा लगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले इस तरह का 3D photo बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है बिंग। और मैंने इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है। ये जो एप्लीकेशन है ये माइक्रोसॉफ्ट का है, तो बिल्कुल ट्रस्टेड एप्लीकेशन है दोस्तों। अब जैसे इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर कर अपने फ़ोन में इसे ओपन करोगे, कुछ इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस दिख जाएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, यहाँ पर जो कॉर्नर में ऐप्स का एक ऑप्शन है, बस आपको इस ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको अपना एक अकाउंट क्रिएट करना होगा, ठीक है। यहाँ से आकर सबसे पहले आपको अपने नंबर से या फिर अपने जीमेल से माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट जैसे क्रिएट वगैरह कर लोगे तो आपको फिर उसके बाद करना क्या है, यहाँ पर इसी के नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा इमेज क्रिएटर। मैं आपको थोड़ा सा जूम कर कर दिखा देता हूं ताकि आपको दिक्कत ना हो। यहां पर आप लोग देख पा रहे हो कि इमेज क्रिएटर के नाम से एक ऑप्शन है, बस आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे दोस्तों, यहां पर आपको एक एक कैप्शन लिखना होगा, जो कि मैं उस कैप्शन को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा या फिर कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, ठीक है। तो वहां से आप जो वो कॉपी कर सकते हो, ठीक है। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर कैप्शन लिखा है और आपको यहाँ पर कुछ चेंजेस करने होंगे, जो कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मीडिया लोगो, ठीक है। तो मीडिया लोगो के जगह पर यहाँ पर नेम सोशल मीडिया यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आपको क्या करना है, नेम सोशल मीडिया को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, इस तरह से, और इसे मिटा देना है। और जिस भी सोशल मीडिया का आप बनाना चाहते हो, जैसे कि अगर आप बनाना चाहते हो फेसबुक का, अगर आप बनाना चाहते हो Instagram का, अगर आप किसी का भी बनाना चाहते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर बनाता हूँ व्हाट्सअप का इस बार, ठीक है। आपको मैंने दिखा दिया कि Instagram का और YouTube का ये सबका दिखा दिया। अब यहाँ पर मैं व्हाट्सअप का बनाकर देखता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने व्हाट्सअप लिख दिया, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर आपको नाम अपना यूज़र नेम डालना है। यहाँ पर नेम जो देख रहे हो, यहाँ पर नेम के जगह पर यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम डालना है। तो यहाँ पर मैं चलिए फटाफट अपना नाम डाल देता हूँ।
ठीक है, ये मैंने अपना नाम डाल दिया। अब सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पर जो क्रिएट का ऑप्शन देख रहे हो, बस आपको इस क्रिएट पर क्लिक कर देना है। इस कैप्शन को मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहां से आप कॉपी कर लेना दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो ये आप लोग देख पा रहे हो कि मैंने किस किस सोशल मीडिया का 3D photo बनाया है। यहाँ पर देखिए Instagram का है, फेसबुक का है, यूट्यूब का है, तो सारा यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। ये एआई की मदद से सब कुछ जो वो काम करता है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि व्हाट्सअप का भी मेरा यहाँ पर बन चुका है। देखिए यहाँ पर मैं ओपन करता हूँ और ये देख सकते हो कि यहाँ पर व्हाट्सअप का भी बन चुका है, जो कि बहुत ज़्यादा यूनिक लग रहा है दोस्तों। यहाँ पर मेरा नेम आ चुका है सत्यम सोनी, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कुछ इस तरह से है, यहाँ पर सत्यम सोनी सारा कुछ नाम वगैरह दिखाई दे रहा है, ये देख सकते हो। बिल्कुल, अ, एआई पर काम करता है और बिल्कुल बहुत ही कमाल का लगता है 3D में ये। ये आप लोग देख पा रहे हो कि इधर मोबाइल है, यहाँ पर कुछ इस तरह से है। तो अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हो, मान लो कि इसमें से आप, अगर आप कोई भी डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको इस थ्री डॉट पर क्लिक करना है। जैसे इस थ्री डॉट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर डाउनलोड का एक ऑप्शन आ जाएगा, बस आपको इसे डाउनलोड पर क्लिक कर देना है और ये आपके गैलरी में डाउनलोड हो जाएगा। और उसके बाद आप कहीं पर भी स्टेटस लगाओ, कहीं पर भी डालो, कोई दिक्कत नहीं है। अब उसके बाद दोस्तों अगर मान लीजिए कि आपको बनाना है यूट्यूब का, यूट्यूब अपने चैनल के नाम से बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, व्हाट्सअप जो लिखा है मैंने यहाँ पर व्हाट्सअप को हटाकर और मैं यहाँ पर लिख दूंगा यूट्यूब, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर यूट्यूब लिख दिया और यहाँ पर आपको जो नाम है यहाँ पर अपने चैनल का नाम डाल दो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मैं अपने चैनल का नाम डाल देता हूँ, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर ये मैंने अपने चैनल का नाम डाल दिया। उसके बाद क्रिएट पर मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मेरे चैनल का यूट्यूब पेज यहाँ पर आ जाएगा, जो कि उसे मैं अपने यूट्यूब के कम्युनिटी में भी डाल सकता हूँ, कहीं पर भी लगा सकता हूँ। मुझे प्रचार करना है फेसबुक पर तो फेसबुक पर भी मैं प्रचार कर सकता हूँ अपने चैनल के बारे में। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर यूट्यूब का आ गया। ये देखिए सिर्फ अब यूट्यूब पर बैठा हुआ है। यहाँ पर देखिए ऊपर में मेरा चैनल का नाम दिखा रहा है, ऊपर में देख सकते हो यहाँ पर चैनल का नाम दिखा रहा है। कुछ इस तरह से आप जो वो अपना यूट्यूब के बारे में बना सकते हो। यहाँ पर देखिए Technical Expert Baba यहाँ पर क्लियर लिखा हुआ है, यहाँ पर भी लिखा हुआ है। तो कुछ इस तरह से बना पाओगे। यहाँ पर डाउनलोड करना है, बहुत ही सिंपल तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हो। ये आपके गैलरी में चला जाएगा, जो भी आप डाउनलोड करोगे आपके फ़ोन के गैलरी में आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पर मैंने अभी व्हाट्सअप का बनाया, सारा कुछ गैलरी में आ गया। तो कुछ इस तरह से आप जो है बना सकते हो। कैसा लगा ये ट्रिक, बहुत ही यूनिक ट्रिक है, तो आप जरूर एक बार ट्राई करना। मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि कैसा आपको लगा, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता है किसी नए वीडियो के साथ। जय हिंद।